Hi everyone, welcome to JR Tutorials. I am your friend Rahul Jaiswal. दोस्तों आज का जो वीडियो होने वाला है आप सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू। जी हां दोस्तों, जैसा कि आप जानते हो कि आप लोगों के सेमेस्टर एग्जाम जो है वो बहुत ज्यादा नजदीक आ चुके हैं और लगभग बहुत सारे ऐसे स्कूल से बहुत सारे स्टैंडर्ड्स के जो एग्जाम है, सेमेस्टर के जो एग्जाम है वो दिवाली के पहले लिया जा रहा है। यानी दिवाली भी आप देखोगे तो लगभग आज का जो डेट है लगभग पांच या छह तारीख होगा और ट्वेंटी फोर को दिवाली है, यानी कि देखा जाए तो सिर्फ पंद्रह से बीस दिन का ही टाइम बचा हुआ है दिवाली के पहले का। तो इन टाइम्स के बीच में, इन डेट्स के बीच में काफी सारे स्कूल जो है वो अपने एग्जाम्स को, सेमेस्टर एग्जाम्स को कंडक्ट करवा रहे हैं। लेकिन कुछ ऐसे भी स्कूल्स है जो जिन्होंने बोला है कि वो उनका एग्जाम दिवाली के बाद लेंगे, लेकिन ज्यादातर जो है वो दिवाली के पहले होने वाला, यानी आप लोग का सेमेस्टर का एग्जाम बहुत जल्दी होने वाला है। कुछ बच्चों का तो स्टार्ट भी हो चुका है। बहुत सारे बच्चे मुझे मैसेज कर रहे थे कि सर आप कुछ टिप्स दे दो हमें एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू, क्योंकि चलो यार बोर्ड एग्जाम तो थोड़ा सा दूर है अभी, लगभग आपके पास अभी भी चार महीना पांच महीना है, ठीक है ना, अप्रोक्सीमेटली दसवीं वाले के लिए बारहवीं वाले के लिए इतना टाइम बचा हुआ है। लेकिन जो अभी सेमेस्टर चल रहा है ना, इसको कैसे हम डील करें, तो ये सभी चीज के ऊपर बहुत सारी वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन, वैल्यूएबल टिप्स आप लोगों को मैं इस वीडियो के अंदर देने वाला हूं। तो ये वीडियो को बस आप लोग को एंड तक देखना है। चलिए शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले मैं बात करूंगा टेंथ एंड ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के स्टूडेंट्स के लिए। देखो एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज मैं बता दूं कि आप लोग जो टेंथ एंड ट्वेल्थ के जो स्टूडेंट्स हो इस साल के, यानी कि 2022-23 का जो बैच है, जो 2023 में जाके बोर्ड एग्जाम देने वाले हैं, तो आप लोग का एक जो गोल है, जो अल्टीमेट गोल है, वो आप लोग के लिए क्या है? अगर मैं आपको सीधा सीधा बोलूं तो आप लोग का अल्टीमेट जो गोल है दोस्तों, वो आप लोग के लिए है बोर्ड एग्जाम, यानी कि बोलते हैं ना हैशटैग बोर्ड एग्जाम। आप लोग का जो मेन दिमाग चल रहा है कि मेरा अल्टीमेट गोल भाई बोर्ड एग्जाम है, तो उसके पहले जो भी चीजें आ रही है ना, वो आप लोग के लिए बहुत ही ज्यादा क्या है, एकदम लाइट वाली चीज है, एकदम नामुमकिन नहीं बोलते ना, एकदम मामूली सी चीजें हैं, ठीक है। तो यानी कि जो मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं कि जो दसवीं और बारहवीं के जो बोर्ड के स्टूडेंट्स हैं, जो 2023 में बोर्ड एग्जाम देने जा रहे होंगे, उनको कोई भी चिंता करने की जरूरत नहीं, क्योंकि यार ये जो सेमेस्टर का जो एग्जाम आपके लिए जो आ रहा है ना, ये बहुत ही ज्यादा क्या है, एकदम लाइट चीज है। इसको कोई भी चिंता करने की जरूरत नहीं, इसको बिल्कुल सीरियसली लेना ही नहीं है आप लोग को। जैसे यार मैं आपको एग्जाम्पल बताता हूं, मैं जब अपने टाइम पे था ना, तो मैंने प्रीलिम्स को भी सक्सेसफुल और एकदम सीरियसली लिया ही नहीं था, ठीक है। मैं सोचता था कि यार प्रीलिम्स में पास हो जाएंगे तो ही बोर्ड एग्जाम में पास होंगे, मैं ऐसा सोचता था। लेकिन ऐसा कुछ भी सोचने की जरूरत नहीं है, क्योंकि चाहे सेमेस्टर हो, चाहे यूनिट टेस्ट हो, चाहे आपका प्रीलिम्स हो, ये मैटर नहीं करता है दसवीं और बारहवीं के बोर्ड के स्टूडेंट्स के लिए। मैटर किसके लिए करेगा? जो बाकी स्टूडेंट्स है हमारे, जो छठवीं में है, सातवीं में है, आठवीं में है, नौवीं में है या फिर ग्यारहवीं में है, उनके लिए मैटर करेगा। तो उनके लिए भी बहुत सारी टिप्स लेकर आया हूं। लेकिन जो दसवीं और बारहवीं के स्टूडेंट्स है, मैं आपको बता देना चाहूंगा इस वीडियो के क्लियर थ्रू बता रहा हूं कि आप लोग को कोई चिंता नहीं करना है। आपसे जितना प्रिपरेशन हो सकता है आप करो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन टेंशन बिल्कुल मत लेना, बिल्कुल टेंशन लेने की जरूरत नहीं, क्योंकि बहुत सारे बच्चे मैसेज कर रहे हैं कि सर हमें टेंशन आ गया है, हमारा सेमेस्टर एग्जाम बहुत नजदीक है, और हमें कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि हम पढ़े तो पढ़े कैसे, इतना सारा लोड आ गया है। अरे तो कोई चिंता करने की बात है क्या इसमें? आप लोग का मेन टारगेट क्या है? बोर्ड एग्जाम में अच्छे मार्क्स निकालना, 90%, 95%, 80, 85, जो भी आपने टारगेट बनाया होगा, आपने जो गोल बनाया होगा वो आपका टारगेट है। तो ये बीच बीच में जो छोटी मोटी चीजें आ रही है उसके ऊपर क्यों अपना टाइम वेस्ट कर रहे हो? ये एग्जाम दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ऐसा मत, ऐसा नहीं बोल रहा हूं कि आपको एग्जाम नहीं देना है, आपको एग्जाम देना है। जितना आपने पढ़ाई किया है, जितना आपने हमारे वीडियोस देख के कॉन्सेप्ट क्लियर किया है, जितना आपने लर्न किया है, जितना आपने मैथ्स प्रैक्टिस किया, ये सभी चीज तो आपके दिमाग में है। तो अभी आपका समझ लो 10 दिन के अंदर अगर एग्जाम है तो जो भी चीज आप पढ़ चुके हो अब तक, ये जो पिछले जून से लेके जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर चल रहा है, ये पिछले 3 से 4 महीने में आपने जितना भी पढ़ाई किया है ना, उसको और कुछ मत करो, बस क्या करो, रिवाइज करो। आप क्या करो दोस्तों, बस आपको रिवाइज करना है। जो चीजें आपने पढ़ी है उसको क्या करना है, रिकॉल करना है। जो भी चीज है उसको वापस से एक बार रिकॉल करो। मैथ्स का कुछ चीजें हैं तो उसका एक वीडियो आपने देखा होगा, कॉन्सेप्ट क्लियर है। अगर वापस से वीडियो फॉर एग्जांपल कॉन्सेप्ट अगर आप याद नहीं आ रहा है तो आप दोबारा वीडियोस देख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं, थोड़ा सा टाइम लगेगा। वीडियो देख लिया, कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ, अब उसके बेस पे बहुत सारे एग्जांपल्स को सॉल्व करो। मैथ्स के प्रैक्टिस में सेट में से एग्जांपल्स उठाओ, एक्सरसाइजेस में से उठाओ, प्रॉब्लम सेट में से उठाओ। वैसे ही same history, geography, political science जो आपने पढ़ा होगा, मैं दसवीं की बात कर रहा हूं यहाँ पे, तो वो चीज को वापस से लिखने की कोशिश करो, क्या आप वो आंसर लिख पा रहे हो, ठीक है। ट्वेल्थ के बोर्ड वाले स्टूडेंट्स, आप लोग का टारगेट क्या है? पीसीएमबी टारगेट है बोर्ड एग्जाम के लिए 2023 के लिए। लेकिन अभी आपको क्या करना है, सेमेस्टर एग्जाम आ रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं, जितना भी आपने पीसीएमबी पढ़ा हुआ है, जितना भी आपने फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, बायो पढ़ा है, चाहे वो थ्योरेटिकल चीज हो, चाहे वो न्यूमेरिकल वाली चीजें हो, चाहे वो कॉन्सेप्चुअल चीज हो, बस आपको क्या करना है, उस चीज के ऊपर प्रैक्टिस करते रहना है, उसको रिवाइज करते रहना है, रिकॉल करते रहना है और सेमेस्टर एग्जाम में लिख कर आ जाना है। और अगर बाई चांस आपके सेमेस्टर एग्जाम खराब भी जाते हैं ना, तो कोई चिंता करने की बात है क्या? कोई भी टेंशन लेने की जरूरत है क्या? क्योंकि यार सेमेस्टर एग्जाम के मार्क्स कहीं काउंट नहीं होते, कुछ फर्क ही नहीं पड़ता सेमेस्टर एग्जाम या फिर प्रीलिम्स एग्जाम का। तो बिल्कुल चिंता नहीं करना है, आपने जो भी पढ़ाई किया है उसको बस अच्छी तरीके से डिलीवर करके आ जाओ। अच्छा आया तो आया, नहीं आया तो कोई बात नहीं, क्योंकि अगेन आपके पास जो आपको रियल में प्रूफ करना है, जो आपको मौके पे चौका मार रहा है ना, वो कौन सा टाइम है, वो आपका बोर्ड एग्जाम का टाइम है। तो असली पावर वहां दिखाना है, असली एनर्जी वहां दिखाना है और वहां पे दिखाएंगे हम लोग, ठीक है, समझ में आ गया। और रही बात सिलेबस की, टेंथ वाले स्टूडेंट्स आप लोग का पूरा सिलेबस पहले से कंप्लीट है, न्यू वाले लेक्चर्स भी बहुत अच्छे तरीके से आ रहे हैं। ट्वेल्थ वाले स्टूडेंट्स, पिछले साल हमने नहीं स्टार्ट किया था ट्वेल्थ, लेकिन इस साल हमने स्टार्ट किया, बहुत अच्छी तरीके से जा रहा है। छोटी मोटी चीजें लैक कर रही है, लेकिन सब चीजें कवर कर लेंगे और लास्ट टू लास्ट आपको तो रिवीजन भी देंगे। बोर्ड एग्जामिनेशन के पहले रिवीजन लेक्चर्स भी आएंगे, तो चिंता करने की जरूरत नहीं है। लाइव लेक्चर्स आपके लिए दूंगा, रिवीजन, और इतना बेहतरीन तरीके से रिवाइज करवाएंगे हम सभी टीचर्स लोग मिलकर कि आपको मजा आने वाला है, ठीक है। ये हो गया दसवीं और बारहवीं के लिए। अब बात कर रहा हूं मैं इलेवेंथ, इलेवेंथ के स्टूडेंट्स की। देखो इलेवेंथ के स्टूडेंट्स लगभग आपको दो अढ़ाई महीना हुआ रहेगा, मुझे लगता है दो महीना भी नहीं हुआ रहेगा ठीक से आपके स्कूल या फिर कॉलेजेस को स्टार्ट हुए रहे। तो आपको सबसे पहली बात ना, कोई पैनिक होने की जरूरत नहीं है।
ठीक है, आप लोग सोच रहे होंगे जैसे मैं भी सोचता था कि इलेवेंथ में आ गया यार अच्छे मार्क्स निकालने, I know that eleventh is the basic concept जो हम लोग ट्वेल्थ का लेते हैं। जो इलेवेंथ होता है ना, इट इज ए वेरी, uh, बोलते हैं ना, बहुत ही ज्यादा दिलचस्प स्टैंडर्ड होता है इलेवेंथ स्टैंडर्ड, इसमें बहुत सारी चीजें होती हैं। लेकिन इलेवेंथ स्टैंडर्ड जो है ना, इसमें आप सिर्फ कॉन्सेप्ट के ऊपर फोकस करो, मार्क्स के ऊपर नहीं। मार्क्स आएंगे ऑटोमेटिकली, कॉन्सेप्ट क्लियर रहेगा तो। और अगर कम भी आते हैं मार्क्स तो कोई चिंता की जरूरत नहीं, क्योंकि यहां पे आप इलेवेंथ में ना सीखने आए हो, ठीक है। मार्क्स निकाल के किसी को प्रूफ करने नहीं आए हो कि मुझे 95% देखो इलेवेंथ में आ गए। कोई बच्चे को इलेवेंथ में 40% मार्क्स मिला और वो बारहवीं में 90% ला रहा है ना, तब वो असली खिलाड़ी बनेगा, तब वो बोल सकेगा दुनिया में देखो, इसको बोलते हैं मैजिक। और कोई बच्चा अगर ग्यारहवीं में मेहनत कर रहा है 90% ला रहा है और बारहवीं में जाके 60% ला रहा है ना, तो उसको लोग फिर गाली देंगे, ठीक है, बोलेंगे क्या बच्चा ये तो डिग्रेड हो गया। तो डिग्रेड नहीं होना, आपका अपग्रेडेशन होना चाहिए। तो इलेवेंथ में सिर्फ फोकस करो कॉन्सेप्ट को लर्न करने में। जो भी कॉन्सेप्ट मिल रहा है, हम वीडियोस बना रहे हैं इलेवेंथ स्टैंडर्ड के पीसीएमबी चारों सब्जेक्ट के वीडियोस आ रहे हैं कंटिन्यूअसली। और रही बात सेमेस्टर, जितना भी आपको पढ़ाया गया है स्कूल में, कॉलेजेस में, या फिर हमारे थ्रू आप पढ़ाई करते हो JR Tutorials के थ्रू, आपको लर्न करना है। जैसे सेम मैंने ट्वेल्थ वालों के लिए बताया, टेंथ वालों के लिए बताया, इलेवेंथ स्टैंडर्ड आपको भी जितना पढ़ के हुआ है उतना रिकॉल करो, रिवाइज करो और नई नई चीजों के ऊपर फोकस करो। बाकी सब चीजें जाओ सेमेस्टर में लिख के आओ, जितना भी मार्क्स आए कोई प्रॉब्लम नहीं, उसको एक्सेप्ट करो और मूव ऑन करो, आगे बढ़ो, अगले एग्जाम की तैयारी करो। और जितना हो सके कॉन्सेप्ट के ऊपर फोकस करना, क्योंकि ये जो इलेवेंथ में आपने जो कॉन्सेप्ट पढ़ा है ना, वो आपको ट्वेल्थ में काम आएगा और आपके एमएचटी, सीटी या फिर जेईई में काम आएगा, नीट में काम आएगा। समझ में आ रहा है? तो इसके ऊपर आप फोकस करना इलेवेंथ वाले। नेक्स्ट है नाइन्थ स्टैंडर्ड के लिए क्या टिप्स है। तो नाइन्थ वाले मैं आपको बात बताऊं, नाइन्थ जैसे मैंने बोला टेंथ स्टैंडर्ड का बेसिक होता है, तो नाइन्थ वाले भी सेम वही चीज आप फॉलो करो। नाइन्थ के लिए पूरा एंटायर सिलेबस हमारे चैनल के ऊपर लेक्चर बाय लेक्चर हर एक स्टैंडर्ड के लिए, माफ कीजिएगा, हर एक सब्जेक्ट के लिए प्रेजेंट है। आपको करना क्या है, आपका जो भी जितना भी सेमेस्टर एग्जाम में आने वाला है पोर्शन, चाहे वो साइंस हो, मैथ्स हो, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटिकल साइंस हो, आपको वो उठाना है। आप उसने वीडियो देखा, आपने क्या किया, सबसे पहले मेन काम क्या करना है, आपको कॉन्सेप्ट के ऊपर फोकस करना, जितना हो सके कॉन्सेप्ट के ऊपर फोकस करो। कॉन्सेप्ट आपका क्लियर है तो उसके ऊपर जो भी क्वेश्चन आंसर्स है, आंसर्स को लर्न करो, उसके कॉन्सेप्ट को समझो। फॉर एग्जांपल बहुत सारे आंसर्स लोग रट्टा मारते हैं, तो रट्टा मारो, यस अच्छी बात है, लेकिन उसका कॉन्सेप्ट समझ के, क्योंकि बाई चांस अगर आपने रट्टा मारा हुआ भूल गए एग्जाम में, तो एग्जाम में लिख नहीं पाओगे। लेकिन जिसने कॉन्सेप्ट समझा है और उसको लर्न किया है, तो एग्जाम में भले ही वो लर्न किया हुआ चीज याद ना आए, लेकिन कॉन्सेप्ट समझा हुआ चीज उसको याद आएगा और वो खुद से भी ओन लैंग्वेज में भी लिखेगा तो भी उसको मार्क्स मिलेंगे। ठीक है, तो सेमेस्टर में कोई 95 100% का टारगेट नहीं रखना होता है। Semester exam is very lightly exam, यहां पे आपको फोकस करना है आपके अच्छे मार्क्स पे, बिल्कुल आएंगे, लेकिन उससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है आपके कॉन्सेप्ट पे, क्योंकि अगर आपने कॉन्सेप्ट क्लियर किया, थोड़ा सा मेहनत किया, तो डेफिनेटली अच्छे मार्क्स आएंगे। तो नाइन्थ स्टैंडर्ड के स्टूडेंट्स आप फोकस करो इस चीज के ऊपर, अपने आप अच्छे मार्क्स आएंगे, कोई चिंता की जरूरत नहीं है, कोई चिंता की जरूरत नहीं है। ठीक है, अपना दिमाग बस फोकस रखो कि मेरे को किस प्रकार पढ़ना है, कितना अच्छे से पढ़ना है, कितना कॉन्सेप्ट को समझना है। तो ये अच्छी तरीके से पढ़ लेना, हर एक चीज सेमेस्टर में जितने भी आने वाले हैं अच्छी तरीके से फोकस करो। कुछ भी प्रॉब्लम अगर होता है, ये देखो सभी चीज मैंने बता दी आप लोग को, लेकिन आपको अगर ऐसा लगता है कि कुछ भी आपको तकलीफ है, ठीक है ना। कुछ भी प्रॉब्लम है मैसेज कर सकते हो। यहाँ पे मेरा ये मेरा Instagram का पर्सनल अकाउंट है दोस्तों, ये दिख रहा है आपको, ये मेरा पर्सनल Instagram का अकाउंट है। यहाँ पे आप मुझे मेंशन करो, ठीक है ना। मैसेज करते हो तो हो सकता है मैं लेट देखूं, लेकिन मेंशन करो, वहां पे स्टोरी डालने का ऑप्शन आता है ना, स्टोरी डाल के मुझे मेंशन करो, टैग करो मुझे, मैं मुझे दिखेगा, मैं आपको रिप्लाई करूंगा या फिर मैं रीमेंशन करूंगा आप लोग को, टेंशन मत लेना। तो कुछ भी तकलीफ है आपको, कुछ चाहिए मुझसे तो मैं जरूर से यहाँ पे आ, मुझे बता देना, मैं आपको रिप्लाई करूंगा, ठीक है। ये हो गया किसका, हमारा नाइन्थ स्टैंडर्ड तक जितने भी बात था मैंने बता दिया, ठीक है। <clears throat> अब देखो यहाँ पे, अब है नेक्स्ट सिक्स सेवेंथ और एट, जो हमारे सबसे छोटे वाले स्टूडेंट्स हैं हमारे कैटेगरी के, हमारे JR Tutorials के, छठवीं के, सातवीं के, आठवीं के। तो यानी कि यहां पे भी आप लोगों को मैं बोल दूं कि पूरा का पूरा जितना भी सिलेबस का पार्ट है आप लोग का, वो पूरा ऑलरेडी कंप्लीटेड है, पूरा सिलेबस कंप्लीटेड है। इसका मतलब सिर्फ और सिर्फ आपको क्या करना है, मेहनत करना है, जितना हो सके स्टडी करते रहो। सेम सबके लिए लागू होता है, जितना हो सके हमने पढ़ा दिया है, आप लोग को बस अपना भी लेना है, आंसर्स को लेना है और उसको लर्न करना है। कॉन्सेप्ट आपने हमारे वीडियोस देख के समझे हैं, लेकिन उसको अभी क्या करना है, उसको लर्न करना है। कैसे लर्न करोगे, अलग अलग मेथड से लर्न करने का। बड़े क्वेश्चन है उसको छोटे छोटे पॉइंट्स में कन्वर्ट करो, उसको टुकड़े में लिखो। कुछ चीजें भूल जाते हो बार बार, तो जब लर्न हो जाएगा तो उसको लिखने का आदत डालो, हैंडराइटिंग इंप्रूव होती है, साथ ही में आपका जब लिखोगे तो ज्यादा बेटर तरीके से आप याद रख सकते हो। मैथ्स है, आपने कॉन्सेप्ट समझा, फॉर्मूला याद किया, अब उसके ऊपर कोई एग्जांपल निकाल लो, समझ लो कोई भी चैप्टर है उसका एग्जांपल निकाला, क्वेश्चंस निकाला, उसको सॉल्व करो, बिना देखे सॉल्व कर पा रहे हो, समझ लो आपको वो चैप्टर का मैथमेटिक्स आ गया। तो ऐसे ही आपको अलग अलग चैप्टर्स के लिए करना है। ये करके देखो, अपने आप चीजें होगी, जितना भी हो सकेगा उतना करके देखो। और last but not the least, आपको रिवाइज करते रहना है, ठीक है, रिवीजन करते रहना, रिवीजन आपका छूटना नहीं चाहिए, ठीक है। और फिर एग्जाम आ जाएगा सेमेस्टर का, तो सेमेस्टर एग्जाम लिखना, दिवाली अच्छे से सेलिब्रेट करना, उसके बाद तो बहुत और भी बेहतरीन तरीके से हम आप लोग के लिए चीजें बताते रहेंगे और आप लोग अच्छे तरीके से पढ़ाई करते रहोगे, ठीक है। तो ये सभी चीज हमने बताई है अलग अलग स्टैंडर्ड के लिए, लेकिन ऑलमोस्ट देखा जाए तो जो कॉमन सी बातें मैंने कही है, जितना भी आप लोग का हो गया है पढ़ के उसको वापस से रिवाइज करो। और अभी अगर पढ़ने जाओगे नया चीज तो बहुत कम समय बचा है, तो थोड़ा बहुत नया भी चीज पढ़ो, लेकिन जितना हो सके उतना जो चीज पढ़ लिया है आपने उसको रिवाइज करो, ठीक है। जितना हो सके पढ़ाई करते रहो। अभी एक टाइम आ गया है कि अब बाकी चीजों को थोड़े मैं साइड में रखूंगा। अभी सेमेस्टर एग्जाम आ रहा है तो एग्जाम में तो प्रिपरेशन करना ही है, सेमेस्टर एग्जाम आ गया आप लोग का, तो अभी आपके ऊपर फोकस क्या होना चाहिए कि आपका मेन फोकस है कि आपका सेमेस्टर एग्जाम कैसे अच्छा जाए या फिर कैसे हम अच्छे मार्क्स वहां पे लेकर आए। तो आपका मेन टारगेट क्या है, एग्जाम। तो अभी बाकी जितने भी चीजें हैं, जितने भी डिस्ट्रैक्शन वाली चीजें उसको साइड में रखो, क्योंकि ये वापस आ जाएगा लेकिन आपका एग्जाम दोबारा नहीं आएगा। तो अभी आपका फोकस सिर्फ और सिर्फ एग्जाम पे होना चाहिए, सिर्फ उस पर फोकस करो, बाकी चीज अपने आप अच्छी हो जाएगी। ऑल द वेरी बेस्ट बोलना चाहूंगा मेरे प्यारे सभी बच्चों के लिए, और जल्दी जल्दी एग्जाम लिखो और अच्छे अच्छे मार्क्स लेकर आओ और मुझे कॉमेंट करके जरूर से बता देना, ठीक है। समझ में आ गया? और इसके अलावा कुछ भी आपको पूछना है, कुछ बताना है, जो भी चीजें हैं मुझे यहाँ पे आप मैसेज कर सकते हो, Instagram अकाउंट मैंने दे रखा है। क्लियर है, समझ में आ गया? चलो आज के लिए इतना ही। ऐसे और भी वीडियोस, खासकर टेंथ और ट्वेल्थ के लिए स्ट्रैटेजी वाले वीडियोस, बाकी स्टैंडर्ड के लिए पूरा टाइम टेबल के साथ प्लानिंग वीडियो बहुत जल्दी आ जाएंगे, वन बाय वन हम लेकर आएंगे। लेकिन तब तक सेमेस्टर एग्जाम के लिए ऑल द वेरी बेस्ट, जितना हो सके पढ़ाई करते रहो, अच्छे से मार्क्स लेकर आना, ठीक है। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा दोस्तों प्लीज हमें कमेंट करना। वीडियो पसंद आया, अच्छा लगा दोस्तों तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, और अपने दोस्तों के साथ जितना हो सके शेयर कर देना। और अगर फर्स्ट टाइम आयो चैनल पे, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया यार, तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बाजू में बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि फ्यूचर में हम जब भी वीडियोस लाएंगे आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.